तब तक के हुई गई न भस रहे बानी बाबा कई रहे जूट भबानी सुनो भोले बाबा सती मैया बिल्कुल जूट बोल रहे है नई कर जोरे की करीबी नीता सती में रूप बनाओ सीता आज जिस समय ये कहा कि सती जी बिल्कुल जूट बोल रहे हैं सीता जी का बेश बना करके गई लेकिन इनकी पैंचान हो गई सोई भोले बाबा हिर्दय में संकलब ले गई कि तुम हमसे जूट बोले गई तो भोले बाबा रूप गई परवत पर चले गई समाधी में बैठे गई नपला खोले और नपहों से बोले हिर्दय में ये संकलब कर लिया कि तुमने जगत जन्नी सीता का रूप धड़ किया है तो अब मैं तुम्हें पत्नी का दरजा नहीं दूए अब सती जी विचार करती है कि भोले बाबा हमसे नाराज होगे हमने ज़ुट बोल रूप जासे जे नाराज है तो पर अबा हम जिंदा रहे कि का करेंगे हम उम्मर जें बੈबढ़ी आए सती जी विचार कर रहे है कि एगर पती बुउटना आए तो फिर जिस सरी छूटी जै जै वड़ी आया है लेकिन आज की दसा आज कल अगर पती देव नाराज हो जाए बैसे चाहूं हलकी अलकी रोटी करते हो अगर गुसा है गई और यह ऐसा तो है ना है लड़ाई तो घर घर में होते है और नेक अनमन भाव तो बैसे तो अलकी अलकी रोटी करी दे और बाद ने असे कंडा असे सरकाब है और छोटो सो बालक तो रह रहे इतामगा लेपे बापे रोटी देया अमाई डाए बोल्ट बताओ इसमें का करही भागवत भागवत सुनना वो होता है जो अच्छी बात मान की जाओ बैसे तुलसी दास ने तो ये कहा है कि एक अई धर्म एक प्रतनेमा कहें बचन पत पत मन प्रेमा सबसे बड़ी भागवत है पती की सेबा सबसे बड़ी तीर थी यात्रा है पती की सेबा लिकने चाहे कोई करवी राजी राए देखा होगा आपने जे ब्रत रहती है और नौद रगा कुजब ब्रत रहें तो एक एक लोटा पर चाच चार पांच पांच लोटा पानी जाए रो माँ पाप और उपर कटोरी में आग बबराज जाए रहें और बे खेत पर पामरों चलाए रहें उन्हें एक गुलास पानी भाए का होई सकत तो जाए तो ध्यार रखना सबसे बड़ा धर्म है पती की सेवा करना आज कल लिए सबाल कर दू में कि कौन सी मा भेन है जो सबह सबह पने पती के पैर चूती है तो साज सबह ही छोती यहाद सबह ही छोती है तुम अंदगी बात करे आज सती महिया ने यह सोचा कि अगर भूले बाबा बोंतना आए तो अब हमारी मौत हजाए जे बड़िया जाई चिंताम बैढ़ी काविदना तो बोलिंगे काविदना पलग खोलिंगे लेकिन भूले बाबा की समाधी खुली तो कब? सतासी हजार साल के बाद जब समाधी खुली तो बोले बाबा ने पलक खोले महते बोले मगर वो दरजा नहीं दिया जो पत्री का होता है तो सती जी ने ये देखा कि आकास मारग सें देवताओं अपने अपने बिवानों पर बैठ के जा रहे हैं तो सती मैया ने धीरे से बोले बाबा से एक बात कई गई महराज जी बताओ ये देवता कहां जा रहे हैं बोले बाबा ने कई कि ये देवता तुम्हारे पिता दच ने यग किया है उस यग में शामिल होने के लिए जा रहे हैं ए महराज और तुम के उना जा रहे हैं जबाब दिया कि हमें तुम्हारे पिता दच ने नोता नहीं दिया छिकवाद दिया है तो उस समय ये दच सबसे बड़ी राजा थे बड़ अधिकार दच जब पाबाब तो प्रभता पाय किने मदना है जा के हाथ में सत्ता आ जाए उसे गमंडन हो ऐसा तो हुई नहीं सकता तो भूले बाबा को इन्होंने छिकवाद दिया था कि इन्हें कोई यग में भाग नहीं देगा बड़े राजा है तो राजा की बात तो काम्याबी है और तुम विचार करो जितने गलत करम होते हैं वो बड़े ही आदमी कर पाते हैं छोटे इन्हों करको लिंदे हो सामर्थ कून दोस गुसाई रभि पाबक सुरसर की नाई सामर्थ वान को कोई दोस नहीं देता झालोब अन्हों को पाते हैं झालोब भाफ है झालोब आपब ब выдबग्द दोस रवे धन्मार्थ 1 पर पाते हैं झालोब प्रेशणina स조ब कर दोस डोड़े हाँ झालोशनिक हैं कोई य़िजनी वीशवर पाते हैं